नमस्कार दोस्तों और मेरे डियर स्टूडेंट्स, मैं Gaurav Choudhary लेक्चरर इलेक्ट्रॉनिक्स आप सबका फिर से स्वागत करता हूं। तो इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स को उम्मीद है इससे जो पिछला लेक्चर जो मैंने बोर्ड पे समझाया था, कंट्रोल सिस्टम का इंट्रोडक्शन दिया था, open loop system close loop system के बारे में समझाया था, तो उम्मीद करता हूं कि उनको कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। और लास्ट मैंने इस पॉइंट पे छोड़ा था कि हम जो भी अब ये सिस्टम को पढ़ेंगे, सिस्टम की कॉम्प्लेक्सिटी को सॉल्व करेंगे, वो हम मैथमेटिकल मॉडलिंग की हेल्प से करेंगे और फाइनली फाइंड आउट करेंगे कि सिस्टम से अगर कोई भी इनपुट जा रहा है तो उसका क्या रिस्पॉन्स रहेगा और किस किस टाइप के अगर हम कोई अलग अलग टाइप के जैसे टेस्ट सिग्नल्स यूज़ करें तो उसका क्या रिस्पॉन्स रहेगा, सिस्टम स्टेबल है या नहीं है। ये हम पूरे सब्जेक्ट के अंदर इन्हीं चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे अलग अलग मेथड्स की हेल्प से। तो आज का जो मेरा जो लेक्चर है वो open loop system और क्लोज लूप सिस्टम से रिलेटेड ही है, क्योंकि मुझे ऐसा एहसास हुआ कि बोर्ड पे पढ़ाने के बाद में एक बार और स्टूडेंट्स को पीपीटी के माध्यम से जो भी पर्टिकुलर टॉपिक हैं थ्योरेटिकल उनको समझाया जाए। तो चलिए हम वापस से एक बार सिस्टम की तरफ चलते हैं। अब जो ऑब्जेक्टिव है इसके ये है कि इस पीपीटी के बाद में आप लोग बिल्कुल कंट्रोल सिस्टम के फंडामेंटल्स को समझ चुके होंगे, open loop system और क्लोज लूप सिस्टम के बारे में आप बिल्कुल अच्छे से जान जाएंगे, उनके बीच में कंपैरिजन समझ जाएंगे और फाइनली क्या-क्या ऑब्जेक्टिव, डिज़ाइन ऑब्जेक्टिव रहते हैं किसी कंट्रोल सिस्टम को बनाने के लिए या उसको एक्वायर करने के लिए, वो आप समझ जाएंगे। तो चलिए हम आगे चलते हैं इंट्रोडक्शन में। सबसे पहले आ, क्योंकि अभी तो लॉकडाउन है, लेकिन मैंने सोचा था कि दो स्टूडेंट्स के एक्टिविटी करवाऊंगा ग्रुप में लेकर के कि एक मिनट में डिस्कस करके बताओ कि कंट्रोल सिस्टम होता क्या है, कोई एग्जांपल देखे, जैसे कि मैंने इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया था। पर ठीक है, हम आप आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले तो basic component of a control system, जैसे कि मैंने आपको समझाया था, कंट्रोल सिस्टम में दरअसल एक जो हमारा जो सिस्टम होता है वो कुछ कुछ इस तरीके से एक ब्लॉक से रिप्रेजेंट होता है। उसमें हम इनपुट, स्टिमुलस या डिज़ायर्ड रिस्पॉन्स, ये सारी एक ही बात है। कहने का मतलब हम इनपुट देते हैं, वो फिर उस सिस्टम से गुजरता है और फाइनली हमें आउटपुट मिलता है जिसको हम एक्चुअल रिस्पॉन्स भी कहते हैं। तो ये होता है हमारा सबसे बेसिक कंपोनेंट। अब इस सिस्टम के अंदर और भी सब ब्लॉक्स हो सकते हैं, यानी छोटे-छोटे ब्लॉक्स हो सकते हैं और उन ब्लॉक्स के भी और भी अलग से पैरेलल से ब्लॉक निकल सकते हैं। वो डिपेंड करता है हमारा किस तरीके का सिस्टम है। तो ये कुछ रिप्रेजेंटेशन है किसी बेसिक कंट्रोल सिस्टम की।
अब कंट्रोल सिस्टम की definition, consist of sub system and processes plants assembled for the purpose of controlling the output of processes. ठीक है, जो मैंने आपको बताया, यानी कि इसके अंदर और भी सब सिस्टम हो सकते हैं जिसको मैंने सब ब्लॉक्स बोला, और वो प्रोसेस करता है, प्लांट होते हैं उसके अंदर। यानी कहने का मतलब ये है कि स्टूडेंट्स, जैसे मान के चलिए कोई इंडस्ट्री है, अब उस इंडस्ट्री में अलग-अलग पोर्शन होंगे। जैसे मान के चलिए, जैसे मैं ऑटोमोबाइल और एसी का एग्जांपल दे रहा था, सपोज कार का बात करते हैं, कार का रिसर्च एंड डेवलपमेंट पोर्शन अलग होगा उसका। सपोज मान के चलिए विंड मतलब विंडोज़ की डिज़ाइन का पोर्शन कोई और संभाल रहा होगा, उसके इंजन का काम कोई और संभाल रहा होगा। तो ऐसे छोटे-छोटे सब सिस्टम बनते हैं और उन सबको मिलाकर के एक सिस्टम बनता है। फिर सेकंड पॉइंट पढ़ते हैं हम, प्रोवाइड्स एन आउटपुट और response for a given input और स्टिमुलस। जैसा कि अभी मैंने बताया, <coughs> माफ़ कीजिएगा, a control system is an interconnection of components forming a system configuration that would provide a desired output in response to input signal. यानी जो कल मैंने डेफिनेशन लिखी थी बोर्ड पे, कंट्रोल सिस्टम हमारे उसके अंदर बहुत सारे कंपोनेंट्स इंटरकनेक्टेड होते हैं जो कि फाइनली एक सिस्टम को बनाते हैं जिसका आउटपुट हमारे अकॉर्डिंग होता है, एज पर हमारे जो इनपुट सिग्नल के रिस्पॉन्स से होता है। कहने का मतलब जिस प्रकार से हम इनपुट दे रहे हैं, कंट्रोल सिस्टम उस प्रकार से हमारे डिज़ायर्ड मैनर में आउटपुट हमें देता है। अब कंट्रोल सिस्टम के हम ऑब्जेक्टिव्स को समझ लेते हैं। Control regulate the output from some process to be constant at require oblique desired value. यानी जैसे कोई भी हमें आउटपुट है, हमें उसको कंट्रोल करना है, रेगुलेट करना है। जैसे मैंने एसी का एग्जांपल दिया था, तो ये हमारा कंट्रोल सिस्टम ऑब्जेक्टिव हो गया। फिर दूसरा है make the process output follow a particular changing form. Overall बात ये है स्टूडेंट्स की जो सिंगल लाइन का कंक्लूजन है कि कंट्रोल सिस्टम का ऑब्जेक्टिव यही है कि हमारा सिस्टम इफ़ेक्टिव होए। अब इफ़ेक्टिव डिपेंड करता है उसकी एप्लीकेशन के ऊपर। जैसे मैंने एसी का एग्जांपल दिया, एसी का देखे सिंपल अगर हम बात करें, हमने सिंपल उसको अगर इलेक्ट्रिकल इनपुट दिया, फाइनली एसी के अंदर मशीनरी है वो चलेगी इलेक्ट्रिकल सिग्नल की वजह से, और फाइनली आउटपुट में हमें कोल्ड चिल्ड एयर, जिसको हम बोलते हैं चिल्ड हवा देगी, सिंपल। लेकिन अब ये तो open loop system हुआ, आपने इनपुट दिया, फाइनली आउटपुट आ गया, दैट्स इट. लेकिन अब इसके अंदर कोई फीडबैक नहीं है। अब मान के चलिए सपोज़ कोई पर्सन सो रहा है उस कमरे में, थोड़ी देर में वो एसी का पावर इतना ज़्यादा है कि वो बहुत ज़्यादा मतलब चिली अनईजी फीलनेस शुरू कर देगा।
तो अब ये तो अच्छा सिस्टम हुआ नहीं। तो या तो अब ये एक तरीका ये है कि मतलब क्योंकि अब उसको बॉडी को फील हो रहा है ठंड, तो फिर वो उसको कंट्रोल करे। और सपोज़ मान के चलिए एसी में, मान के चलिए एसी में आपको कंट्रोल करने का कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो फाइनली उसको क्या करना पड़ेगा, बंद करना पड़ेगा। अब वो बंद करेगा तो उसको फिर दोबारा गर्मी लगना शुरू होगी। अब दोबारा गर्मी लगना शुरू होगी तो फिर दोबारा उसको वो चालू करेगा। तो इस तरीके से वो हो सकता है कि उसकी पूरी रात ही मतलब है ना सोने में ना हो करके इन चीज़ों को कंट्रोल करने में चली जाए। तो open loop system का जो बेसिकली जो बेसिक ड्रॉबैक ये है कि वो एक्सटर्नल कंडीशन से बहुत जल्दी अफेक्ट हो जाता है। नहीं तो open loop system को सेटअप करना और उसका जन मतलब एक्सटर्नल कंडीशन अगर अफेक्ट नहीं हो तो वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है। लेकिन क्लोज लूप सिस्टम कॉम्प्लेक्स हो जाता है, फीडबैक जाता है। अब इसमें फीडबैक क्या जाएगा, जैसे मान के चलिए रूम का टेम्परेचर, जैसे मैंने 24 डिग्री सेल्सियस की बात करी, तो 24 डिग्री सेल्सियस पे आते ही अब उसमें एसी में सेंसर लगा हुआ है, टेम्परेचर सेंसर, तो उस टेम्परेचर सेंसर को फाइंड आउट करेगा वैल्यू को, वैल्यू को मतलब अपने उस पर्टिकुलर तापमान के एरिया के तापमान को। अब जैसे ही वो सेट हो रखा है उस पर्टिकुलर वैल्यू पे, तो वो उसको एसी को ऑटोमेटिकली कट ऑफ कर देगा। अब जो इंसान सो रहा है उसको भी प्रॉब्लम नहीं है, वो अपने कंफर्ट जोन में है। मशीन भी थोड़ी देर के लिए रुक जाएगी तो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी कम होगा, बिजली का बिल कम आएगा। तो ऑब्वियसली बात है कि जो इंसान सो रहा है या जो भी उस घर में है उसके ऊपर बिजली का भार कम पड़ेगा। तो इस तरीके से सिस्टम हमारा काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता गया। हालांकि सिस्टम कॉम्प्लेक्स भी हुआ, इसकी कॉस्ट भी बढ़ेगी, लेकिन कॉस्ट और कॉम्प्लेक्सिटी को अगर हम मेंटेन करके चले तो सिस्टम की इफ़ेक्टिवनेस ज़्यादा निकल के आई। तो इस तरीके का कुछ हमारा क्लोज लूप सिस्टम होता है। चलिए और आगे हम डिस्कस करते हैं। अब कंट्रोल सिस्टम के हम एडवांटेजेस पढ़ लेते हैं। We build control system for four primary reason, जैसा कि मैंने अभी डिस्कस किया। पावर एम्पलीफिकेशन, यानी power amplification example radar antenna position, ये हमारे मिलिट्री एप्लीकेशन में काम आता है। रिमोट कंट्रोल जो कि मैंने बताया, ये एसी भी एक तरीके से रोबोटिक्स ही है। दूसरा convenience of input form, example temperature control system, चाहे भले एसी का आप इसमें ले लीजिए। दूसरा है compensation for disturbances, example antenna position in presence of strong wind. एक ये भी है, सपोज मान के चलिए आपके मतलब ऊपर छत पे आपका एंटीना लगा हुआ है और उसकी पोजीशन ऐसी है कि वो विंड को फेस कर रहा है, यानी हवा को फेस कर रहा है। अब इस तरीके के डिस्टर्बेंस से दूर करने के लिए मतलब उसकी पोजीशन को भी सेट किया जा सकता है। तो ओवरऑल ये कंट्रोल सिस्टम हमारे देखा जाए तो हर एप्लीकेशन में कहीं ना कहीं काम में आता है। In addition we can move large equipment with precision, point huge antennas toward the farthest reach of universe to pick up the faint radio signal. Overall ये फीडबैक वाला ही कॉन्सेप्ट है।
अब हम कुछ एग्जांपल देख लेते हैं कंट्रोल सिस्टम के। कल मैंने कार ड्राइविंग का और आपको एसी का बताया था। आज ठीक है, ये एक स्टूडेंट टीचर लर्निंग प्रोसेस है, एक बार इसको देख लेते हैं। जैसे कि देखिए, सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड से आप देख रहे हैं कि डिज़ायर्ड नॉलेज यानी एक हमारा इनपुट है, ठीक है। डिज़ायर्ड नॉलेज गई, अभी एरर का क्या है मैं समझाऊंगा। एरर ये है कि उस डिज़ायर्ड नॉलेज और जो मेजर नॉलेज है उसका बीच का एरर है, यानी जो मैंने चाहा, सपोज़ मैं टीचर हूँ और जो मुझे मिला उनके बीच का डिफरेंस है वो है एरर। अब स्टूडेंट की परफॉर्मेंस अगर अच्छी होगी तो एरर कम होगा, अगर एरर मान के चलिए कम या ज़्यादा है तो ये है कंट्रोलर। कंट्रोलर कौन है? टीचर। टीचर उस हिसाब से लेक्चर डिलीवर करेगा स्टूडेंट को और स्टूडेंट प्रोसेस करेगा और फाइनली स्टूडेंट में जो भी आउटपुट आएगा वो उसके नॉलेज के बाहर आएगा। अब नॉलेज के फॉर्म में आएगा, हो सकता है उसका सिलेक्शन हो, कहीं प्लेसमेंट हो। और सिलेक्शन और प्लेसमेंट के अलावा हो सकता है कि अगर मान के चलिए वो सब छोड़िए, उसका जो नॉलेज है वो एग्ज़ाम में पता चलेगा। अब एग्ज़ाम का जो भी फीडबैक आउटपुट आएगा वो पता चल जाएगा कि उसका कितना मार्क्स है। और फाइनली इन दोनों में, मतलब जो मैंने मान के चलिए मैंने हंड्रेड में से हंड्रेड पढ़ाना पढ़ाना चाहा वो गया। शुरुआत में ठीक है कोई नॉलेज नहीं स्टूडेंट को, पहले लेक्चर की बात है, तो एरर गई यहाँ पर हंड्रेड माइनस ज़ीरो मतलब हंड्रेड, मतलब मुझे टीचर को सब कुछ पढ़ाना है बेसिक से। उसने लेक्चर दिए, स्टूडेंट ने उनको समझा, प्रोसेस किया, नॉलेज में गया और फाइनली जब उसने एग्ज़ाम दिए तो पता चला उसके हंड्रेड में से फिफ्टी मार्क्स आए। आप समझ रहे हैं, हंड्रेड में से फिफ्टी मार्क्स आए, तो एरर आई फिफ्टी की, मीन्स टीचर को स्टिल डिलीवर करना है कंटेंट। तो इस तरीके से टीचर कैसे स्टूडेंट को कंट्रोल कर रहा है एग्जाम्स के थ्रू, उसको नॉलेज दे के, ये हमारा ये होता है कंट्रोल सिस्टम। ये दरअसल Closed Loop System है जिससे फीडबैक जा रहा है और फीडबैक पता कैसे चल रहा है, एग्जाम्स के थ्रू। अब आप इसको एसी में देख सकते हैं। मान के चलिए यहाँ पे टीचर की जगह कंट्रोलर रख लेते हैं। कंट्रोलर यानी कोई भी सिग्नल, सिग्नल यहाँ से तो हमारा इलेक्ट्रिकल सिग्नल जा रहा है, अब यहाँ पर हमारा सेंसर है। अब जो भी डिफरेंस है, अगर डिफरेंस हमारा मान के चलिए नहीं आ रहा है तो फाइनली हमारा एसी कट ऑफ हो जाएगा यहाँ से प्रोसेस से। अदरवाइज़ जो भी आउटपुट जा रहा है वो सेंस करता रहेगा, वो चलाता रहेगा इसको कंटिन्यूसली। जैसे ही यहाँ पर 24 डिग्री आया तो सेंसर ने किया और उसको उसने यहाँ पर इनपुट दिया। अब जैसे ही उसने रेफरेंस को चेक किया, एरर ज़ीरो मीन्स एसी को बंद कर दो। तो दरअसल ये जो है ये एक ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम का पार्ट है, मतलब एक जनरलाइज डायग्राम है, कंट्रोलर, प्रोसेस, मेजरमेंट, या आप उसको बोल सकते हैं फॉरवर्ड, मतलब ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो ये मतलब फॉरवर्ड एलिमेंट्स हो गए, और ये क्योंकि बैकवर्ड डायरेक्शन में आ रहा है तो बैकवर्ड एलिमेंट्स हो गए। तो इस तरीके से हम कंट्रोल सिस्टम को समझते हैं। ये मैनुअल भी हो सकता है और ऑटोमेटिक भी हो सकता है। हालांकि आज के डेट में ऑटोमेशन और इंडस्ट्रियल कंट्रोल बहुत ज़्यादा चल रहा है।
एक दूसरा एग्जांपल आप देखिए, modern ship uses electrical, mechanical and hydraulic components. जैसे कि अगर हम शिप्स की बात करें तो उसके अंदर हमारे मैकेनिकल कंपोनेंट भी होता है, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट भी होता है और हाइड्रोलिक कंपोनेंट भी होता है। तो इस तरीके का ये है कि डिज़ायर्ड शिप एक जॉइंग एंगल, मतलब आपने देखा होगा मूवीज़ में या हो सकता है किसी, टीवी में या कहीं किसी सीरियल में देखा हो कि जब शिप मूव कर रहा होता है तो पर्टिकुलर एक एंगल से मूव करना होता है। तो ये तो हुआ हमारा कंट्रोलर, जो कि मैं पिछले स्लाइड में एक्सप्लेन कर रहा था, और कंट्रोलर उस हिसाब से एंगल देगा और फाइनली शिप स्टीयरिंग सिस्टम को देखेगा। अब जो एक्चुअल में हमने देखा, मतलब कौन देखेगा, जो नाव चला रहा है, जाहिर सी बात है, वो उसके फीडबैक गया। अब उसके दिमाग ने समझा और एरर दिया कि नहीं मुझे थोड़ा सा और घुमाना है। अगर एरर दिया तो वो उसको और कंट्रोल करेगा, और अगर वो उसको और कंट्रोल करेगा तो जाहिर सी बात है कि शिप स्टीयरिंग सिस्टम उस हिसाब से रिस्पॉन्स देगा। अगर हो सकता है कि एरर नहीं हो, हो सकता है कि अगर एरर नहीं हो मीन्स उसकी जो आँखें हैं जो कि उसके डिज़ायर्ड एंगल से ले लेके जाना चाह रही थी शिप को, तो वो आगे कंट्रोलर को वहीं के वहीं रोक देगा, शिप स्टीयरिंग सिस्टम आगे मूव करेगा नहीं और फाइनली हमारा उस हिसाब से आउटपुट चलता रहेगा। ये एक, एक स्टील प्लेट का है कि स्टील प्लेट की जो फिनिशिंग मिल है उसके बारे में कि मतलब कितना हमें गैप रखना है, कितनी उसकी थिकनेस देखनी है। तो अगर थिकनेस अगर एक लेवल पे आ जाती है तो कंट्रोलर रुक जाएगा, और नहीं है तो फाइनली वो उसको आगे करता चले जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो क्लोज लूप सिस्टम के हमारे हो सकते हैं। ये एक एयरक्राफ्ट विंग कंट्रोल सिस्टम है, ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, स्टूडेंट चाहें तो इसको समझ सकते हैं, मैं अभी इसको यहाँ पर एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। Anti aircraft radar tracking control system जो कि मिलिट्री एप्लीकेशन में काम में आता है। फिर कुछ रिस्पॉन्स कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, यानी ये कुछ हमारे टेस्ट सिग्नल्स हैं जिसके बारे में अभी के लिए स्टूडेंट चाहें तो इस ग्राफ को अगर जब वो इस लेक्चर को पढ़ें तो इस ग्राफ को ड्रॉ करके रख सकते हैं। ये मैं आने वाले चैप्टर में एक्सप्लेन करूँगा। ये किसी मैथमेटिकल कैलकुलेशन है, अभी हम इसको नहीं देखेंगे। अब हम सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन यानी open loop control system O L C S जिसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं, हम उसके बारे में पढ़ लेते हैं। ये देखिए, अब आप इसमें देख रहे हैं यहाँ पर कुछ भी फीडबैक नहीं जा रहा है, यानी आउटपुट से, जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो है आउटपुट, यहाँ से कोई भी एक फीडबैक नहीं जा रहा है, सिंपल एक फॉरवर्ड पाथ है। इनपुट और रेफरेंस दिया हमने, उसने ट्रांसड्यूसर यानी जो भी उसने सिग्नल लिया उस हिसाब से कन्वर्ट करेगा। अगर जैसे मान के चलिए अगर एसी का है तो एसी इलेक्ट्रिकल ले रहा है और ट्रांसड्यूसर यानी ट्रांसड्यूसर होता है एक फॉर्म की एनर्जी को दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट करना, तो वो क्या करेगा, उसको मैकेनिकल के फॉर्म में कन्वर्ट करेगा। फिर कंट्रोलर है, अगर किस हिसाब से हमें मतलब स्पीड को कंट्रोल करना है, फाइनली कोई डिस्टर्बेंस आ रहा है नहीं आ रहा है, और नहीं आ रहा है तो ठीक है, और अगर आ रहा है तो उस हिसाब से उनको ऐड होके फाइनली आगे बढ़ेगा प्रोसेस और प्लांट की तरफ। यानी ये और ये, दरअसल ये समर का साइन होता है, यानी दो प्लस है मीन्स इसकी जो भी वैल्यू आएगी, इसकी जो भी वैल्यू आएगी वो दोनों ऐड होके यहाँ आएगी। ये मैं आपको ब्लॉक डायग्राम रिडक्शन टेक्निक में समझाऊंगा। और प्रोसेस और प्लांट में हुआ, दरअसल कंट्रोलर तो होता है स्टार्टिंग के बाद में सेकंड पोजीशन पे, जो कि दरअसल कंट्रोल करता है हमारे प्रोसेस या प्लांट को, और प्लांट जो होता है जो एक्चुअली वर्क करता है। फिर ऐसे सिमिलरली हमारा आउटपुट निकल के आ रहा है। तो ये कुछ ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम का ब्लॉक डायग्राम कॉन्फ़िगरेशन हुआ। अब हम थोड़ा सा इसके बारे में देख लेते हैं। Output signal, signal of a O L C S is not feedback, जो कि मैंने बताया। सबसे मेन बड़ा डिफरेंस यही है कि जो भी आउटपुट सिग्नल है वो फीडबैक में नहीं जाता है। To influence the control action, the control action of an O L C S depends only on the input signal. बिल्कुल, O L C S are not capable of filtering disturbances और नॉइज़। हाँ, अगर जैसे मान के चलिए कुछ ऐसा सिस्टम है कि जिसमें हमें नॉइज़ को रिमूव करना है तो वो उसका कैपेबल नहीं है। अब नॉइज़ जैसे आप मान के चलिए एक्सटर्नल कंडीशन यानी external disturbance. O L C S are suitable when input signal for satisfactory system performance can be estimated और approximated and does not change. यानी ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम वहीं सूटेबल होता है जब इनपुट सिग्नल हमारा सेटिस्फैक्ट्री सिस्टम परफॉर्मेंस के बारे में हम जानते हैं। यानी मान के चलिए हमने कोई भी चीज़ है जिसमें इनपुट दिया, प्लांट या प्रोसेस ने उसको चालू कर दिया और आउटपुट मिल गया, ख़त्म। मानी हमें उससे मतलब बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं है, हमें मालूम है कि इससे हम कितना इनपुट दे रहे हैं और कितना आउटपुट ले रहे हैं। Advantages of O L C S are that its structure is simple, जो कि मैंने बताया कि ओपन लूप सिस्टम को सेटअप करना बड़ा आसान होता है compare to close loop system and is cheaper to build. जाहिर सी बात है, जैसे मान के चलिए अगर मैं एसी सिस्टम पे दोबारा आता हूँ, आपने क्या किया, एसी को फिट किया, उसके कनेक्शन किए, चालू किया, ख़त्म, सिंपल। एक रूम का आपने एसी एयर कंडीशन सिस्टम बन के बना के तैयार कर दिया। लेकिन उसकी फिर मैंने आपको ड्रॉबैक समझाई जो कि आप समझ सकते हैं। अब अब हम देखते हैं क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम। जाहिर सी बात है, अब आपको ये फीडबैक दिख गया। मैं स्टूडेंट से कहना चाहूँगा ये जो एरर है जैसे इनपुट ट्रांसड्यूसर, ये सब एक ही हैं, कहीं पर ये बस डिपेंड कर रहा है अलग आपके आ, कह सकते हैं सिस्टम टू सिस्टम। जनरली इससे कंफ्यूज मत होइए, ये जो समर आ रहा है ये दरअसल ये है कि जो आपने रेफरेंस दिया, अब जैसे मान के चलिए आप कोई सिग्नल दे रहे हैं इनपुट इलेक्ट्रिकल और वो कन्वर्ट कर रहा है मैकेनिकल में, तो जाहिर सी बात है कि वो इसको इसी फॉर्म में चेक करेगा। ये नहीं है क्योंकि कोई भी चीज़ है वो इलेक्ट्रिकल से चालू तो हो गई लेकिन वो हो सकता है मैकेनिकल के फॉर्म में हो, तो इनपुट ट्रांसड्यूसर उनसे सबसे कंफ्यूज नहीं हुई है। फिर इनमें जो भी डिफरेंस है, यानी हम जो हमारा जो मतलब डिज़ायर्ड रिस्पॉन्स था उससे और इन दोनों को चेक किया जाएगा, वो एरर है और उस एरर के हिसाब से ही कंट्रोलर आगे बढ़ेगा। हो सकता है कोई डिस्टर्बेंस हो, उस डिस्टर्बेंस को लेते हुए प्रोसेसर प्लांट और फाइनली एक और डिस्टर्बेंस हो और उस हिसाब से हमारा आउटपुट कंट्रोल्ड फॉर्म में आएगा और उसका एक पोर्शन वापस से दोबारा भेजा जाएगा और फिर चेक किया जाएगा। यानी ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता रहता है जब तक हमारा आउटपुट एक डिज़ायर्ड वैल्यू नहीं ले ले। डिज़ायर्ड मतलब जो हमने इनपुट या रेफरेंस दिया और एक्चुअल वैल्यू, डिज़ायर्ड वैल्यू और एक्चुअल वैल्यू में जब तक मिनिमम से मिनिमम डिफरेंस ना हो तब तक ये काम करता रहेगा। चलिए हम देख लेते हैं इसके बारे में। The output of a signal, sorry, the output signal of a C L C S यानी close loop control system is feedback to the influence of the to influence the control action and improve the overall system performance. सबसे इंपॉर्टेंट एंड मेन पॉइंट यही है। Example robot arm, velocity control system, temperature control system जो कि एसी में है। However in practical a combination of both O L C S and C L C S is normally used. For example washing machine. हाँ ठीक है, अब आजकल कुछ एक ऐसे सिस्टम हैं जहाँ पर ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम और क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम दोनों का कॉम्बिनेशन यूज़ होता है। एग्जाम्पल भी है ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, जिसको कैसे काम करता है देख लीजिए। Process of filling of the tank with water is close loop control system operation. हाँ, पानी उसको जितना चाहिए वो उतना ही लेगा, उसके बाद में वो उसको रोक देगा। While process of washing and rising is an open loop control system. यानी मान के चलिए आपने कपड़े धो लिए, उसने पानी जितना लिया टैंक में वो उसके अकॉर्डिंग ले लेगा, उससे आगे नहीं बढ़ेगा, क्योंकि उसको फीडबैक मिलेगा, जैसे ही वो उस लेवल को टच करेगा तो उसको रोक देगा। लेकिन जब आप धो रहे हैं और राइज कर रहे हैं तो पानी कितना यूज़ हो रहा है आपको आइडिया नहीं है, तो वो ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम का ऑपरेशन है। तो अब हम कुछ देखते हैं। तो स्टूडेंट्स, ये ओपन लूप है या क्लोज लूप है? चलिए देखते क्या आंसर है। ये ओपन लूप है, इसमें आपने ब्रेड्स डाला, टोस्टर होके तैयार। ये, ये क्लोज लूप है क्योंकि ये आर्म है, ये उसके अकॉर्डिंग ही वर्क करेगा जो हमारे को डिज़ायर्ड है। ये एसी, जाहिर सी बात है क्लोज लूप है। ये हमारा फोटोकॉपी मशीन ओपन लूप है, हमने इनपुट दिया, जितना हमने चाहा उतना हमें इसने आउटपुट प्रिंट करके दे दिया। तो आपको समझ में आया होगा हमारे डेली लाइफ रूटीन के प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस में कि कहाँ ओपन लूप, कहाँ क्लोज लूप काम में आ रहा है, कहाँ उनका कॉम्बिनेशन भी काम में आ रहा है। और ये दोनों open loop system and close loop control system.
अब आप इनके ड्रॉप कर पाएंगे ब्लॉक डायग्राम? <laughs> मुझे नहीं लगता। अभी हम पहले इनको पढ़ेंगे ब्लॉक डायग्राम इंट्रोडक्शन टेक्निक को, फिर हम कोशिश करेंगे। अब हम इनके कुछ डिफरेंस देख लेते हैं। ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम का एडवांटेज है simple construction and ease of maintenance, जाहिर सी बात है। एक्सपेंसिव कम होता है क्लोज लूप से, स्टेबिलिटी की प्रॉब्लम नहीं होती है अनटिल अनलेस जब तक एक्सटर्नल कंडीशन ना उसको अफेक्ट करें। Convenient when output is hard to measure और measuring the output precisely is economically not feasible. Disadvantage देखें तो सिस्टम रिस्पॉन्स बहुत सेंसिटिव होता है एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस, जो कि मैंने अभी बोला। Recalibration is necessary from time to time in order to maintain the required quality in the output. अब जैसे मान के चलिए जैसे आपका एसी का है तो उसको रिकैलिब्रेट मतलब उसको बार बार आपको स्टार्ट करना होगा, उसको कम ज़्यादा करना होगा, तो ये सारी प्रॉब्लम है। Toaster, rice cooker, electric fan, जैसे आप फ़ैन का देख लीजिए, photocopy machine. Close loop control system का है कि वो इनसेंसिटिव होता है एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस से, क्योंकि उसके अंदर ऑलरेडी एक फीडबैक होता है। बाकी सारे पॉइंट्स मैं स्टूडेंट से कहूँगा कि वो उसको पढ़ लें और डिस्कस करें। अब ये एग्जांपल है steering a car on curve road, ये क्लोज लूप सिस्टम है क्योंकि वो म-, मतलब इंसान के ब्रेन में और ब्रेन से फाइनली उसको पता चल रहा है कि उसको कितना टिल्ट करना है। ये डिज़ायर डायरेक्शन है और ये एक्चुअल डायरेक्शन है। तो उसने देखा क्या वो कैसे कर, करेगा। ये इसका ब्लॉक डायग्राम है कुछ ऐसा, जो कि मैंने कार ड्राइविंग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप एग्जांपल देकर इसको समझा सकते हैं। यानी डिज़ायर्ड कोर्स ऑफ ट्रेवल, यानी उसने देखा कि मुझे इस डायरेक्शन में मुड़ना है, ठीक है। अब उसने अपनी स्टीयरिंग घुमाई ड्राइवर ने, जो कि कंट्रोलर है। एक्चुएटर यानी ये आपका पूरा प्लांट है। स्टीयरिंग मैकेनिज्म यानी स्टीयरिंग का जो गोल है, स्टीयरिंग घूमी, फाइनली प्रोसेस हुआ, मतलब गाड़ी के ऊपर प्रोसेस हुआ। अब उसने देखा कि कितना घुमा, हो सकता है थोड़ा कम घुमा हो, तो वो फीडबैक गया, उसने अपने हिसाब से अंदाज़ा लगाया और उन दोनों में एरर आया। मान के चलिए उसको दस डिग्री पे घुमाना था और एक्चुअली में उसने देखा कि लगभग पाँच डिग्री के आसपास, मीन्स एरर आया पाँच डिग्री का, तो ड्राइवर और पाँच डिग्री घुमाएगा। And that is what control close loop control system. ये सबसे बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है। ऐसे ही आपका ये एंटीना का है। मैं स्टूडेंट्स को कहूँगा एंटीना में वो खुद से करें ये सारी चीज़ें, देखें। ऐसे ही आपका ये एरोप्लेन का सिस्टम का है, देख लीजिए इसको, ये उसका ब्लॉक डायग्राम आया। अब एनालिसिस एंड डिज़ाइन स्टूडेंट चाहें तो देख सकते हैं। ये steady state response, transient response मैं टाइम रिस्पॉन्स एनालिसिस में बताऊंगा, फिर हम देखेंगे कि ये क्या है।
किसी भी कंट्रोल सिस्टम को डिज़ाइन करने की ये स्टेप्स होती हैं। दरअसल हम ब्लॉक डायग्राम और उसको पढ़ेंगे और वो जो सिस्टम है फिर हम उसको स्कीमेटिक में बनाएंगे। स्कीमेटिक यानी उसके अंदर जो भी कंपोनेंट जैसे हमारा रेजिस्टेंस, कैपेसिटेंस जो भी यूज़ हो रहा है वो सब करेंगे। फिर हम उसका ब्लॉक डायग्राम मतलब स्कीमेटिक का फिर ब्लॉक डायग्राम बनाएंगे। फिर हम देखेंगे कि सिस्टम स्टेबल है या नहीं है, क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स है। तो ये काफ़ी बड़ी और अच्छी प्रोसेस होती है। कुछ एक कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन भी होती हैं जो कि हमारे कंट्रोल सिस्टम के काम में आती हैं। तो स्टूडेंट्स, ये हमारा जो चैप्टर वन का जो थ्योरेटिकल और इवन मैं ये कह सकता हूँ कि पूरे सब्जेक्ट का जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो कवर हो चुका है। मेन चीज़ ये है कंट्रोल सिस्टम क्या है, ओपन लूप सिस्टम क्या है, क्लोज लूप सिस्टम क्या है। मेन डिफरेंस यही है कि feedback, only the feedback. Open loop system में सिंपल और स्टेबिलिटी प्रॉब्लम नहीं होती है ओपन लूप सिस्टम में। मेन चीज़ ये है कि ओपन लूप सिस्टम जैसे ही एक्सटर्नल कंडीशन आई तो वो अफेक्ट, उस पर इफेक्ट्स आना शुरू हो जाते हैं। ये चीज़ आपको लिखनी है। हो सकता है जब ईश्वर करे कि ये कोरोना महामारी से जब हम सही हों, हमारे एग्ज़ाम वगैरह हों, तो ये क्वेश्चन ज़रूर बनता है। ओपन लूप सिस्टम का आप एक ब्लॉक डायग्राम तैयार कर लीजिए एग्जाम्पल का, जैसे कोई भी एसी का मैंने बताया without any feedback, close loop system का ड्राइविंग मैकेनिज्म का कर लीजिए, जो कि बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल हैं। तो स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा लेक्चर अच्छा लगेगा, समझ में आएगा। आगे के लेक्चर में हम बोर्ड पे वापस जाएंगे, ट्रांसफ़र फंक्शन करेंगे, कुछ आरसी नेटवर्क के क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे और लाप्लास ट्रांसफॉर्म का हम आइडिया लेंगे और आगे बढ़ेंगे। Thank you.